दोस्तों, अगर देखा जाए तो पेन ड्राइव हमारे आउटसोर्स डेटा को कैरी करने का बहुत ही बढ़िया साधन होता है। लेकिन कभी-कभी होता ऐसा है कि एक से ज़्यादा पेन ड्राइव जब किसी के पास होती हैं या आपके दोस्त के पास भी आपकी जैसी सेम पेन ड्राइव है, तो उसमें पहचान करने में बहुत दिक्कत होती है, कभी-कभी अदला बदली भी हो जाती है। लेकिन एक ऐसा तरीका है जिससे आप अपनी पेन ड्राइव पर अपने फ़ोटो को एज अ आइकन के तौर पर लगा सकते हैं। जब उसको कंप्यूटर में लगाया जाएगा तो आपका फ़ोटो वहाँ पर डिस्प्ले होगा, तो इससे आपकी पेन ड्राइव अदला बदली नहीं हो पाएगी और आपकी पेन ड्राइव जो है सिक्योर भी रहेगी। नमस्कार दोस्तों, मैं Abhimanyu Bhardwaj आपका स्वागत करता हूं my big guide smart class में, और यहां पर मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूं कंप्यूटर से जुड़े हुए टिप्स और ट्रिक्स। तो अगर आप भी बनना चाहते हैं कंप्यूटर Expert तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। अब बात करते हैं हम एक ऐसी ट्रिक की जिससे आप अपनी पेन ड्राइव को और भी ज़्यादा सिक्योर बना सकते हैं और दूसरों से हटके बना सकते हैं। तो इस video में हम सीखने वाले हैं कैसे आप पेन ड्राइव के आइकन के तौर पर अपने फ़ोटो को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आपके बहुत काम आएगा। तो पेन ड्राइव में आइकन सेट करने के लिए सबसे पहले हमारे पास एक फ़ोटो होना चाहिए। अब इस फ़ोटो को कैसे हम आइकन में कन्वर्ट करते हैं ये हम जानने वाले हैं। तो सबसे पहले फ़ोटो आपके पास जो कोई भी हो उस पर राइट क्लिक कीजिए, ओपन विद पर जाइए और यहाँ पर आपको एम एस पेंट का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो इससे होगा ये कि आपका जो फ़ोटो है वो एम एस पेंट में ओपन हो जाएगा। अब फ़ोटो को आइकन में कन्वर्ट करने के लिए हमें इसे बिल्कुल चौकोर काटना होगा। तो इसके लिए हम यहाँ पर जाते हैं सेलेक्ट के ऑप्शन पर और यहाँ से इसे सेलेक्ट ऑल कर लेते हैं। इसके बाद क्रॉप करेंगे हम इसे, इस तरह से इसको हम देखिए चौकोर क्रॉप कर लेते हैं और यहाँ से क्रॉप पर दोबारा क्लिक कर देते हैं। तो होगा ये कि जितना फ़ोटो हमें चाहिए अपने आइकन के लिए उतना हमारे पास आ जाएगा। अब इस फ़ोटो को हम सेव करेंगे, तो फाइल पर जाएंगे, सेव एज पर जाएंगे। अब यहाँ पर आपको सेव करते समय कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको सेव एज टाइप पर सेलेक्ट करना है 24 बिट BMP file को और यहाँ पर आपको नाम भी कुछ अलग करना है। तो इसे डी ड्राइव में न्यू फोल्डर में सेव करेंगे और इस इमेज को हम नाम दे देंगे सिंपल वन। तो आप देखेंगे हमने फाइल नेम वन रखा है और सेव एज टाइप में हमने 24 डैश बिट BMP image को सेलेक्ट किया है। अब इसे यहाँ से हम सेव कर देंगे। तो सेव होने के बाद आप देखेंगे कि हमारे इस डी ड्राइव के न्यू फोल्डर में एक जो हमारी पुरानी इमेज थी वो आ गई है और एक जो नई इमेज अभी हमने BMP में कन्वर्ट की थी वो आ गई है। अब इस पुरानी वाली इमेज को हम यहाँ से हटा देते हैं। अब हम ओपन करते हैं नोटपैड को। तो यहाँ पर हम नोटपैड को ओपन करेंगे। ये नोटपैड ओपन हो गया। अब यहाँ पर हम एक छोटी सी ऑटो रन फाइल बनाएंगे। तो यहाँ पर हम ब्रैकेट लगाएंगे और ब्रैकेट के अंदर टाइप कर देंगे ऑटो रन, एंटर करेंगे और यहाँ पर क्योंकि हम इसे आइकन बनाने वाले हैं तो टाइप करेंगे आइकन, इसके बाद बराबर का निशान लगाएंगे और यहाँ पर इस इमेज का नाम टाइप करेंगे। अब चूंकि हमने बहुत ही सिंपल रखा था वन, तो सिंपल वन टाइप करेंगे। उसके बाद इससे हमने सेव किया था फाइल फॉर्मेट BMP में, तो यहाँ पर टाइप कर देंगे BMP।
इस तरह से। अब इस फाइल को इसी फोल्डर में इस इमेज के साथ में सेव करेंगे तो सेव एज पर जाएंगे, इस फोल्डर को ओपन कर लेंगे और यहाँ से ऑल फाइल सेलेक्ट करेंगे। आप देखेंगे इमेज आ गई है। यहाँ पर भी इसे ऑटो रन के साथ में नाम देंगे और यहाँ पर एक फाइल फॉर्मेट लिखेंगे INF। देखिए यहाँ पर मैंने लिखा INF और इसको यहाँ से सेव कर देंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पर एक ऑटो रन फाइल आ जाएगी। अब इन दोनों फाइलों को कॉपी करेंगे और अपनी पेन ड्राइव में जाकर उसे पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारी पेन ड्राइव है, अभी यहाँ पर कुछ भी नहीं है, इसको यहाँ पर हम पेस्ट कर देते हैं और इसको रिफ़्रेश करा देंगे। अब अपने पेन ड्राइव को हम निकालेंगे अपने पीसी से। दोबारा पेन ड्राइव लगाने पर कुछ इस तरह से पेन ड्राइव पर आपको अपना फ़ोटो शो होने लगेगा। तो एक बहुत बढ़िया तरीका है, आप अपनी पेन ड्राइव को अपने तरीके से कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपना फ़ोटो लगाकर।
आशा है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। हम हमेशा आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आते रहेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।